Yo welcome to one piece. One piece जिसकी story revolves around one piece, but इसके नाम पे मत चले जाना तुम, बहुत बड़ा धोखा है इसमें। एक बार इसकी लेंथ का तो पता करो, तुम्हें पता चल जाएगा कि इस शो का संबंध ना इससे है ना ही इससे। इनका ये बहुत ज्यादा क्लिकबेट टाइटल है भैया जी, लोगों के 7 जन्म खत्म हो गए लेकिन इनका ये एक जस्ट one piece खत्म नहीं हो रहा है। अरे ये शो के खत्म होने का तो छोड़ो, जिस चीज पे इस शो का नाम है one piece, उस one piece को दिखाना तो अब तक चालू तक नहीं किया इन्होंने। ना ना ना, बस अब तक 20-22 साल से सस्पेंस बढ़ाए जा रहे हैं। मतलब एक तरफ तो ये इतना सस्पेंस बनाए रखे हैं और दूसरी तरफ हर एपिसोड के टाइटल में ही उस एपिसोड को पूरा स्पॉइल भी कर रहे हैं। यार कभी कभार तो 2-2 3-3 सेंटेंस के नाम होते हैं इसके एपिसोड के, और सिर्फ नाम नहीं होते, पूरे एपिसोड की कहानी होती है उसमें। भाई बोल दे सही बात है कि नहीं, मेरे को बड़ा गुस्सा आता था जब ये पूरा स्पॉइलर दे देते थे टाइटल में ही। देखो इसका हर एपिसोड स्टार्ट कैसे होता है, 23 मिनट के हर एक एपिसोड में शुरुआत के 5 मिनट तो उसका ओपनिंग सॉन्ग और पिछले एपिसोड का रिकैप करवाने में ही लगा देते हैं। फिर एपिसोड की शुरुआत होती है उस एपिसोड के नाम के साथ, जिसमें पूरा स्पॉइलर दे देंगे, ये पूरे होने वाले कांड को ही एक्सप्लेन कर देंगे उसके टाइटल में कि luffy के भाई को डोनट बना के उसकी की गई मौत, luffy ने लगाया अपना gear 5 और 100 एपिसोड तक बकचोदी करने के बाद फाइनली काइडो की मां चोद। और अब मैं भी तुमको थोड़ा स्पॉइलर दे दूं, आखिरी के एपिसोड्स के टाइटल होने वाले हैं Luffy find one piece is fake. Oda तो सिर्फ luffy के साथ मजाक कर रहा था,
चूतिया बनाया तुमको।
So he killed Eiichiro Oda. Nami marries Zoro, Robin marries Usopp, and still Sanji uses his hands. One day finally he cooks Chopper. खत्म खत्म one piece, चलो अब अपने घर जाओ। देखो अभी तो अपन शुरू भी नहीं हुए अच्छे से, लेकिन फिर भी तुमको आइडिया तो लग ही गया होगा, इसलिए जल्दी से वीडियो को डिसलाइक कर दो, वीडियो को रिपोर्ट मार दो और comment कर दो साले एनिमे हेटर one piece तेरा बाप है, तेरी भैंस की ब्ला ब्ला ब्ला। मुझे अच्छे से अपनी असली औकात याद दिला देना, ठीक है? ये सब करना जरूरी है, कर लिए तो अब तैयार हो जाओ।
Come on everybody, put your hands up and
ये जितना बड़ा शो है उतनी ही बड़ी यहाँ की दुनिया है, और जब भी कोई कांड होता है तो फिर one piece की पूरी दुनिया का ही सैर करा लाएंगे ये हमको कि इधर लोगों का उस चीज पे ऐसा रिएक्शन है और उधर भी ऐसा ही रिएक्शन है। सब देखो, तुम one piece के फैन हो तो सब जानना चाहिए तुमको। luffy ने जब भी एक बुरे पायरेट को मार के लोगों को उसके आतंक से बचाया, जो काम मरीन का होता है असल में, तो ये बेचारा इस बात पे अखबार में मोस्ट वांटेड की लिस्ट में आ जाएगा, मरीन्स की हिट लिस्ट में आ जाएगा, बाउंटी बढ़ा देंगे इसके सर पे। देखो हर हरामी वॉरलॉर्ड को हराने के बाद फिर ऐसा होता है इनका पूरा procedure. Somewhere in the Grand Line marine वालों के पास फोन आएगा कि luffy ने उस बुरे वॉरलॉर्ड को हरा के मासूम लोगों की जान बचा ली, तो पूरा मरीन हेडक्वार्टर गुस्सा हो जाएगा, खासकर ये जो आज तक पता नहीं साला ये जस्टिस कैसे फैला रहा है। ये गुस्से में फोन तोड़ देगा, डैम you Mugiwara, अब तो इसकी बाउंटी बढ़ानी पड़ेगी। ये one piece में है ना Piece is just one, but still that motherfucking piece made from इतने सारे तो आर्क्स, इतने सारे एपिसोड्स, इतनी सारी मूवीज, और उसके बावजूद इनका वो one piece मतलब एक टुकड़ा पूरा नहीं हो रहा है। अबे फिर तुम इसे one piece क्यों बोल रहे हो, मल्टीपल पीस क्यों नहीं घोषित कर देते? अरे ये one piece के शो में one piece को ही देखने के लिए आंखें तरस गई। अबे दिखा दो ना one piece, कहाँ गया one piece? मैं तुम्हें मेरा बताऊं कि मेरा one piece देखना कैसे चालू हुआ था। एक बार एक जने ने मुझे बताया, भाई नारुतो के बाद अब तू one piece देख ले। मी भी लाइक है one piece, अबे एक टुकड़े को क्या ही देखूंगा मैं। लेकिन बाद में मुझे पता चला कि इसी एक टुकड़े में दुनिया भर का पूरा ब्लैक होल समा रखा है। देख लेना, आज से 100 साल बाद one piece को एक शो नहीं बोला जाएगा, इसको एक कैटेगरी बोली जाएगी। जैसे कि anime, TV shows, web series, movies होती है, वैसे ही एक चीज होती है one piece. तो ये कहानी चालू होती है king of the pirates Gol D Roger के एक्सक्यूशन से। इसके मरने के जस्ट पहले this muff, जिसकी गांड में बहुत तेज खुजली मच रही थी, इसने चिल्ला के इससे पूछा, कहां छुपा रखा है तूने one piece का खजाना, बता दे। अबे साले, पहले तू हमको बता दे कि one piece नाम की कोई चीज भी एक्सिस्ट करती है इस धरती पे, ये तुझे किसने बताया? यार मतलब बहुत कम लोगों को पता था ना one piece के बारे में। ये ऐसे अरे गहरे लोग भी कब से जानने लगे one piece के बारे में। फिर इसने मरने के जस्ट पहले कंफर्म कर दिया, yes one piece is real, जिसकी गांड में जोर है जाके ढूंढ लो। और जो ढूंढ लिया वो बनेगा next king of the pirates. अच्छा तो इसके रूल्स भी आप ही डिसाइड करेंगे। चलो मानो कोई मरीन ही ढूंढ लिया, तो क्या ना चाहते हुए भी बनना पड़ेगा उसको किंग ऑफ the pirates? और तो और स्पॉइलर दूं मैं तुमको, ये अभी अपने प्लान अनुसार मर रहा है। जी हाँ, सबके सामने असली में ही मरने का ये प्लान है इस जीनियस का। लोग अपनी मौत से बचने के लिए प्लान बनाते हैं, लेकिन ये गोल्डी रॉजर जी भाई साहब तो अपनी मौत का ही प्लान बना लिए। शाबाश। तो यहां से मरते हुए किंग ऑफ पायरेट्स का अंत हुआ। अगेन स्पॉइलर, मरते हुए इसलिए क्योंकि ये पहले से मर रहा था, बीमार था। तो यहां से मरते हुए किंग ऑफ पायरेट्स का अंत हुआ और बनते हुए किंग ऑफ पायरेट्स की शुरुआत। बस गोल्डी रॉजर के ये आखिरी शब्द सुनते ही पूरी दुनिया में दंगा मच गया। दुनिया भर के कुबद्दी लोग अपनी घर गृहस्थी, काम धाम, भूखे बीवी बच्चे सब वैसे के वैसे ही छोड़ के निकल लिए one piece ढूंढने। अब ग्रेट एज ऑफ पायरेट्स शुरू हो चुका है। इसकी स्पीच सुन के लोगों का ऐसा मूड स्विंग हुआ कि सबको ही अपनी जिंदगी का मकसद पता चल गया। जिनको कंफ्यूजन था कि 10वीं 12वीं के बाद कौन सा सब्जेक्ट लेकर जिंदगी भर अपनी बुन मराई जाए, आज उन सब में भी क्लैरिटी आ गई कि भाड़ में गई ये पढ़ाई वढ़ाई, तेरा भाई तो आज किंग ऑफ पायरेट्स ही बनेगा।
भाई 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 भाई।
जो अब तो सबको ही किंग ऑफ पायरेट्स बनना है इधर one piece ढूंढ के। जबकि ये तो अच्छी बात है। वैसे मैं तो बहुत खुश हूँ कि मरते हुए गोल्डी रॉजर जी कम से कम लोगों को रोजगार तो देके गए। अरे सीखो रे मोदी जी इससे कुछ, और तुम लोग luffy से सीखो जो अपनी इतनी सी कच्ची उम्र में किंग ऑफ पायरेट्स बोले तो समुद्री डकैतों का राजा बनने के लिए अपने सफर पे निकल भी लिया। यस, luffy अपने शो का मेन हीरो, जिसकी परवरिश बड़े ही लाड़ प्यार से हुई है अपने दादाजी के हाथों।
इतने प्यार से इन्होंने अपने पोते को पाला पोसा, पर यह ठहरा लफंगाबाज। इसने अपने दादाजी को धोखा ही दिया। ये इसको बनाना चाहते हैं ईमानदार, समझदार, समाज की नजरों में इज्जतदार मरीन ऑफिसर, पर इस भोमड़ी के बालक को बनना है समुद्री लुटेरा। Not just समुद्री लुटेरा, बल्कि उनका राजा। इस डोकरे ने अपने पोते को प्यार से भी समझाया, मार के भी समझाया कि बेटा बात समझ मेरी, पढ़ाई लिखाई करो, मरीन वरीन बनो और जस्टिस को संभालो।
देश को संभालो, लेकिन नहीं, तुम्हारी गांड में चनूने चनूने काट रहा है।
पर नहीं, ये कुछ नहीं समझा, इसको तो इस लाल झंगूड़े का टट्टा बनने में इंटरेस्ट है। और फाइनली एक दिन निकल ही लिया सबसे बड़ा पायरेट बनने, अपने दादाजी का नाम डुबा ही दिया, पर हाँ अपने पापा का नाम तो उठा दिया।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
ये luffy अपने इस रबर की पावर का फायदा उठाना तो बहुत अच्छे से जानता है, गियर 2, गियर 3, 4, 5, लेकिन बेचारा भोला रह गया, नेपोटिज्म का फायदा उठाना नहीं जानता। इसके पास मरीन और पायरेट दोनों ही फील्डों में बना बनाया करियर था। इसने अपने बाप और दादा दोनों का रास्ता हटा के खुद का रास्ता चुना, तीसरा रास्ता, खुद का रास्ता। अगर कोई और होता तो अपने बाप के बने बनाए धंधे पे बैठने की जरूर कोशिश करता, फिर चाहे से बाद में अपने बाप की जायदाद में से शिप्स, पायरेट, सोना चांदी वगैरह लेकर अपना अलग से क्रू और स्टार्ट कर देता। बट नो, अपना करियर खुद के दम पे बनाया luffy ने। इसने स्ट्रगल करना चूज किया, लेकिन अनन्या पांडे वाले तरीके से नहीं, स्ट्रगल को एडवेंचर की तरह किया है अपने भाई ने। अब देखो luffy अपने दादाजी से बिल्कुल भी इन्फ्लुएंस नहीं हुआ, एक समुद्री लुटेरे से हो गया, बहुत ज्यादा हो गया, और उसी शख्स के कारण ये पायरेट बनने का तोता पाला है इसने, और वो है शैंक्स, bittuu का फेवरेट कैरेक्टर। नाम इतना मस्त है यार, ऊपर से इसकी पर्सनैलिटी। शैंक्स कुछ टाइम के लिए luffy के गांव में आके रुकता है और कुछ टाइम में ही इसने इस बालक को बिगाड़ दिया। मरीन बनाना चाहते थे इसको इसके घर वाले, पर अब शैंक्स को देखकर ये पायरेट बनना चाहता है। इसीलिए कहते हैं बड़े बुजुर्ग कि बेटा अच्छे लोगों की संगत में रहना चाहिए। पर इसमें तो इसके दादा की भी गलती है, उसी की लापरवाही है। वैसे यूं ही किसी के भी हवाले छोड़ दोगे अपने बच्चों को, खासकर जब तुम्हारा बच्चा luffy हो, तो फिर यही होगा। इसने खूब रिक्वेस्ट करी शैंक्स से कि भाई मुझे भी ले ले अपनी टीम में, परंतु शैंक्स सबके सामने हमेशा इसकी मजाक उड़ाता रहा कि बेटा तेरे बस की नहीं है पायरेट फायरेट बनना, जाके डोरेमोन देख। ये शैंक्स सच्ची में महान है, जबरदस्ती का महान है। एक बार इस लड़की के बार में आके कुछ माउंटेन बैंडिट्स बोतल फोड़ दिए, शैंक्स पर दारू गिरा दिए। शैंक्स बहुत कुछ कर सकता था इनका, पर कुछ भी नहीं किया, जबकि अपनी बेइज्जती कराने के बाद हंसता हो रहा। अबे बात सिर्फ तेरे आत्मसम्मान की नहीं है जो तू इनको माफ करके महान बन रहा है, बात इस बेचारी लड़की के नुकसान की भी है, इसलिए कुछ तो करता, पर जब कुछ नहीं किया, लेकिन बाद में luffy को बचाने के लिए इन सबको सबक सिखा दिया। यही तो स्टाइल है शैंक्स की, क्या कि पहले तो पिटकर अपनी महानता दिखाएंगे, फिर बाद में अपनी असली ताकत दिखाएंगे, चाहे इस चुतियापे के चक्कर में इसका हाथ ही क्यों ना चला जाए। ये इस मॉन्स्टर को अपना हाथ खिलवाने के बाद में जाके अपनी आंखें दिखाकर डरा रहा है। अबे Yonko, emperor of the sea, चलो हमको तो इस शुरुआती एपिसोड में नहीं पता था कि तू असल में क्या है, लेकिन तुझे खुद को तो पता था। इतना पावरफुल होने पर भी मॉन्स्टर को अपना हाथ खिलवा दिया। क्या करा लिया तूने ये? हाकी क्यों नहीं यूज करी? शायद भूल गया था ये पहले हाकी यूज में लेना। वैसे इस सीन के पीछे का असली कारण लोगों को इमोशनल करवाना था बस। हाँ, सिर्फ यही असली कारण है इसके अपाहिज होने का, और बाकी दूसरे कारण तो तुम बस इसमें सेंस बैठाने के लिए बना रहे हो।
खैर luffy रोता रोता बोलता है कि सर जी हाथ गया आपका, बट he says कोई बात नहीं, हाथ ही तो है। ओह शायद राइट हैंड ही होगा ये, इसलिए इतना शांत है। अब गांव से जाते वक्त ये luffy को अपनी टोपी देकर चला गया, सॉरी टोपी देकर नहीं पहनाकर चला गया। और सिर्फ luffy को टोपी नहीं पहना के गया, हम सबको टोपी पहना के गया है ये आदमी, क्योंकि इसके बाद तो सैंक्स गायब ही हो गया इस शो से, शायद दूसरे ही एनिमे में काम करने चला गया। तुम करते रहो इसका इंतजार, पर अब नहीं दिखने वाला ये। बस होली दिवाली पे आ जाता है कभी कभार 2-3 फ्रेम सेकंड्स के लिए एहसान करके चला जाता है। फिर 1999 से लोग इसकी फाइट का इंतजार कर रहे हैं और अब 2023 हो गया है। बस अनुमान ही लगाते रहोगे अपना कि सैंक्स इतना पावरफुल है, ये है वो है, पर खुद की आंखों से कभी नहीं देख पाओगे। अब luffy के कुछ टीममेट से भी मिल लेते हैं, आओ। अरे टाइम हो गया भाई, बहुत ज्यादा हो गया, पर अभी तो बहुत कुछ बचा है रे।